Hello everyone, welcome back to pharmacy classes. आज हम लोग इस वीडियो में फिजिकल फार्मास्यूटिक्स सेकंड के अंदर ब्राउनियन मोशन के बारे में स्टडी करेंगे। इसके पिछली वाली वीडियो में हम लोग ऑप्टिकल प्रॉपर्टी ऑफ कोलाइड्स के बारे में स्टडी किया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही अगर आप ब्राउनियन मोशन पे हैंड रिटन नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर आप इस नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्स डाउनलोड करने के लिए आपको किसी प्रकार की पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। डिस्पर्स मीडियम में जो हमारे कोलाइडल पार्टिकल का रैंडम मूवमेंट होता है, इसे हम ब्राउनियन मोशन कहते हैं। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि जो हमारे कोलाइडल पार्टिकल का हमारे डिस्पर्स मीडियम में जिगजैग मोशन जो होता है उसे हम ब्राउनियन मोशन कहते हैं। ऐसा देखा गया है कि जो फाइव माइक्रोमीटर तक के कोलाइडल पार्टिकल होते हैं उनमें इरेटिक मूवमेंट पाया जाता है। इरेटिक मूवमेंट का अर्थ होता है कि जो हमारे कोलाइडल पार्टिकल है ये इरेगुलर वे में मूव किए जा रहे हैं डिस्पर्स मीडियम में। ब्राउनियन मोशन में जो हमारे कोलाइडल पार्टिकल का मोशन हो रहा है, इस मोशन को हम तीन टर्म के द्वारा इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, जिसमें फर्स्ट है random movement, second irregular movement of colloidal particles एवं थर्ड है इरेटिक मूवमेंट। ये तीन टर्म्स के द्वारा हम कोलाइडल पार्टिकल के मूवमेंट को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। इन तीनों का अर्थ होता है जो हमारे कोलाइडल पार्टिकल है ये इरेगुलर वे में हमारे डिस्पर्स मीडियम में मूव कर रहे हैं। और ऐसा पाया गया है कि जो फाइव माइक्रोमीटर तक के पार्टिकल हैं जो इरेटिक मूवमेंट शो कर रहे हैं, इस इरेटिक मूवमेंट के पीछे का जो रीजन है वो है बम्बार्डमेंट। जो डिस्पर्स मीडियम के मॉलिक्यूल्स हैं वो लगातार हमारे पार्टिकल्स पे बम्बार्डमेंट करते जाते हैं, जिसके कारण जो हमारा पार्टिकल है वो डिस्पर्स मीडियम में इरेगुलर वे में मूव करेगा, जिसके जिसे हम ब्राउनियन मोशन कहते हैं। आइए हम इसी टर्म को हम diagram के थ्रू से समझते हैं कि किस प्रकार हमारे डिस्पर्स मीडियम के मॉलिक्यूल्स हमारे पार्टिकल्स पे बम्बार्डमेंट करते हैं, जिसके कारण जो हमारा पार्टिकल है ये इरेटिक मूवमेंट या फिर रैंडम मूवमेंट शो करता है, जिसे हम ब्राउनियन मोशन कहते हैं। आप अपने डिस्प्ले पे इस diagram को देख पा रहे होंगे। इस diagram में जो हमारे रेड वाले पार्टिकल हैं ये डिस्पर्स मीडियम के मॉलिक्यूल्स हैं। वहीं बात करें जो वाइट वाला है ये कोलाइडल पार्टिकल्स है। कोलाइडल पार्टिकल्स बड़ा होता है as compare to disperse medium molecules. Colloidal particle के कंपैरिजन में जो हमारे डिस्पर्स मीडियम के मॉलिक्यूल्स हैं उनकी कंसंट्रेशन अधिक रहेगी हमारे सिस्टम में। एवं देख पा रहे होंगे आप जो हमारे डिस्पर्स मीडियम के मॉलिक्यूल्स हैं ये लगातार हमारे पार्टिकल्स पे बम्बार्डमेंट किए जा रहे हैं। जैसे ही हमारे कोलाइडल पार्टिकल पे बम्बार्डमेंट करते हैं, जो हमारा पार्टिकल है कोलाइडल पार्टिकल ये इरेगुलर वे में मूव करते जाता है। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे जो हमारा कोलाइडल पार्टिकल है, एक कोलाइडल पार्टिकल को डिस्पर्स मीडियम के चार से पाँच मॉलिक्यूल्स आपस में एग्रीगेट होकर एक पार्टिकल को पुश कर रहे हैं।
इरेगुलर डायरेक्शन में, जिसके कारण जो हमारा मूवमेंट है कोलाइडल पार्टिकल का ये हमारे सिस्टम में देखने को मिल रहा है। एवं ये जो प्रोसेस है ये कंटिन्यूअस होती रहती है, मतलब जो हमारे डिस्पर्स मीडियम के मॉलिक्यूल्स है ये हमेशा हमारे डिस्पर्स फेस के पार्टिकल पे बम्बार्डमेंट करते रहते हैं, जिसके कारण जो हमारे सिस्टम में कोलाइडल पार्टिकल का मूवमेंट होते रहता है और इसे हम ब्राउनियन मोशन कहते हैं। ब्राउनियन मोशन में जो हमारे कोलाइडल पार्टिकल मूव कर रहे हैं इरेगुलर डायरेक्शन में, इस मोशन को हम एब्जॉर्ब नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये जो कोलाइडल पार्टिकल होते हैं ये काफ़ी स्मॉल होते हैं, इसलिए इसे हम अपने आंखों से नहीं देख सकते हैं। लेकिन अल्ट्रा माइक्रोस्कोप की मदद से हम कोलाइडल पार्टिकल के इरेगुलर मूवमेंट अर्थात जिग जैग मोशन को हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही अगर हम कोलाइडल पार्टिकल के साइज को डिक्रीज कर रहे हैं तो इस पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। साथ ही जिस मीडियम में हमारा पार्टिकल डिस्पर्स है उस मीडियम की अगर हम विस्कोसिटी को इंक्रीज कर रहे हैं तो हमारे पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो डिक्रीज हो जाएगी। कुछ ऐसे सब्सटेंस है जिसको हम ऐड करके हम अपने मीडियम की विस्कोसिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। उसका example है ग्लिसरीन या फिर इसी से सिमिलर किसी भी सब्सटेंस को हम ऐड करके अपने मीडियम की विस्कोसिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। और जैसे ही हमारे मीडियम की विस्कोसिटी इंक्रीज हो जाएगी हमारे ब्राउनियन मोशन डिक्रीज हो जाएगा या फिर अधिक विस्कोसिटी होने के कारण हमारा ब्राउनियन मूवमेंट स्टॉप हो जाएगा फाइनली। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि increase viscosity of medium decrease Brownian motion, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि more increase viscosity of medium finally stop Brownian motion.